हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्लास फाइव की एसएसटी का थर्ड चैप्टर जिसको, जिसका नाम वेदर एंड climate था, उसमें हम लोग एक नया टॉपिक पढ़ेंगे और जानेंगे कि कि कौन-कौन से वो फैक्टर्स होते हैं, वो कौन-कौन से कारक होते हैं, वो कौन-कौन से तत्व होते हैं जो किसी भी स्थान के climate को, जलवायु को डिटरमाइन करते हैं, निश्चित करते हैं। ठीक है, पिछले वीडियोस में मैंने आपको वेदर और climate को एक्सप्लेन किया था और climate को अच्छे से समझा था कि वेदर जो, जो climate है वो एक कॉमन एवरेज वेदर कंडीशन होती है किसी भी पर्टिकुलर place पे over a long period of time. ठीक है, तो प्यारे बच्चों आज चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा topic, what are the factors to determine the climate of a place, यानी किसी भी जगह के climate को निश्चित करने वाले, डिटरमाइन करने वाले फैक्टर्स कौन हैं। ठीक है मेरे बच्चों, प्यारे बच्चों, the climate of a place is mainly dependent on the temperature of the sun. अगर किसी भी जगह का अगर आप climate देखोगे ना, जलवायु देखोगे, तो वो किस पर निर्भर करता है? वो निर्भर करता है सूर्य के तापमान पर। ठीक है, सूर्य के टेम्परेचर पे। ठीक है, ऑल लिविंग बीइंग, जितने भी लिविंग बीइंग होते हैं, जितने भी लिविंग बीइंग होते हैं बच्चों, receive heat and light from the sun, वो इसी सूर्य से, ठीक है, क्या करते हैं, लाइट भी पाते हैं और सन भी पाते हैं। यानी किसी भी जगह की जो climate है वो सन के टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। अगर सन का टेम्परेचर ज़्यादा है, कम है, जैसा भी अर्थ में पहुंच रहा है, उससे वहाँ की climate डिसाइड होती है। और एक और भी बात होती है कि जितने भी लिविंग बीइंग हैं इस अर्थ पे, वो सभी का जो लाइट और हीट का जो सोर्स है वो कौन है? सन है। ठीक है, the light and heat from the sun does not reach the earth in the same amount. लेकिन ये जो हीट आती है सूर्य से या लाइट आती है सूर्य से, ये पृथ्वी पर हर जगह समान नहीं होती है, क्योंकि पृथ्वी का जो सतह है वो समान नहीं है। कहीं पे आप देखोगे ऊंचाई ज़्यादा है, कहीं पे ढाल है, है ना, कहीं पे पहाड़ है, है ना। तो पृथ्वी का स्थल जो है वो समान नहीं है, जिसके कारण जो हीट और लाइट आती है वो भी पृथ्वी पर समान नहीं आती है। ठीक है, सेम अमाउंट में नहीं पहुंचती है। ठीक है, जितना वहाँ से सूर्य से चला उतना नहीं पहुंचती है। ठीक है, कुछ परावर्तित हो जाती है, कुछ जो ऊंचाई वाले स्थल पे होती है वहाँ पहले पहुँचती है, तो नीचे की तरफ कम पहुँचती है, सूर्य के तल पे और बाद में पहुँचती है, है ना। तो इस तरह अलग-अलग अमाउंट जो है वो सूर्य की और की जो हीट और लाइट है वो अलग-अलग पहुँचती है। ठीक है, some places receive more heat and more, some get very less. अब आप देखोगे कि कई जगह पृथ्वी पर ऐसी होती है जो पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा ऐसी होती है जहाँ पर सन की जो हीट है वो पहले पहुँचती है, ज़्यादा पहुँचती है, पहले भी पहुँचती है, और साथ में कुछ जगह ऐसी भी होती है जहाँ पे सूर्य का प्रकाश जो है बहुत कम पहुँच पाता है। ठीक है, तो ये भी एक बात है जो हमें पता होनी चाहिए। अब नेचुरल सी बात है, कहीं हीट पहुँच ज़्यादा पहुँचेगी तो वहाँ का क्लाइमेट ज़्यादा होगा, और कहीं पे हीट या लाइट कम पहुँचेगी तो वहाँ पे भी क्लाइमेट अलग तरह का होगा। तो इफेक्ट डिटरमाइन कर रहा है ना सूर्य का टेम्परेचर। आप इसी बात से समझ सकते हो कि अगर सूर्य का स्तर समान नहीं है, कहीं पे हीट ज़्यादा पहुँच रही है, कहीं कम पहुँच रही है, तो इससे भी पता चलता है कि हमारा जो क्या नाम है वहाँ का जो क्लाइमेट है वो नेचुरल सी बात है इफेक्टेड होगा, सूर्य के प्रकाश से ही डिटरमाइन होगा। ठीक है, तो ये बात मुझे समझानी थी आपको और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप ये बात समझ रहे होंगे। There are several factors that determine the climate of a place. अब देखो, सूर्य का प्रकाश तो है ही है ही है, सूर्य का प्रकाश तो है ही क्लाइमेट को डिटरमाइन करता है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे फैक्टर हैं, ऐसे कारक हैं जो किसी भी place के क्लाइमेट को डिटरमाइन करते हैं। तो वो कौन से कारक हैं, तो आपको यहाँ देखिए प्यारे बच्चों पांच कारक बताए गए, पांच फैक्टर्स बताए गए हैं। कौन सा फैक्टर है? पहला तो डिस्टेंस फ्रॉम द इक्वेटर. आपको पता है ना, मैंने ग्लोब में आपको एक इक्वेटर लाइन बताई थी जो बिल्कुल अर्थ को, ग्लोब को दो बिल्कुल दो हेमिस्फीयर में डिवाइड कर देती है, वो इमेजिनरी लाइन को इक्वेटर कहते हैं। तो एक, कोई भी जहाँ इक्वेटर से कितनी दूर है और कितनी पास है, इस बात पर भी वहाँ का क्लाइमेट डिसाइड होता है। एक फैक्टर तो ये हो गया। दूसरा हो गया height above the sea level. कोई भी place सी लेवल से यानी समुद्र की सतह से कितनी ऊंचाई पे है, उससे भी वहाँ का क्लाइमेट डिसाइडेड हो, डिसाइड होता है। तीसरा होता है डिस्टेंस फ्रॉम द सी. कोई जहाँ कोई place समुद्र से कितनी दूरी पे है, इस बात पे भी वहाँ का क्लाइमेट डिसाइड होता है। इसके अलावा हवा जो चल रही है वो हवा की डायरेक्शन किधर की ओर है, इससे भी वहाँ का क्लाइमेट डिसाइड होता है। और आखिर में किसी भी place का जो ह्यूमिडिटी है, हवा में पानी की जो मात्रा है, ह्यूमिडिटी मतलब एयर में जो वाटर की मात्रा होती है उसी को ह्यूमिडिटी कहते हैं। तो ह्यूमिडिटी और रेनफॉल कितना हो रहा है किसी भी place पर, उस बात पर भी है किसी भी place का क्लाइमेट जो है डिसाइड होता है, डिटरमाइन होता है। ठीक है, तो प्यारे बच्चों बस आज की वीडियो में हम बस इतना ही जानेंगे कि वो कौन-कौन से फैक्टर्स थे जो किसी भी place के जो है किसी भी place के क्लाइमेट को डिटरमाइन करते हैं। तो पहला तो हमने जाना कि सन होता है, है ना, सन की हीट जो टेम्परेचर होता है उससे किसी भी place का जो है क्लाइमेट डिटरमाइन होता है। और हमने जाना था कि पृथ्वी पर जितने भी हीट और लाइट के सोर्स हैं वो सन ही है मेन, ठीक है। और ये भी जाना कि पृथ्वी पर समान मात्रा में हीट और लाइट उनकी नहीं पहुंचती है, कहीं पे ज़्यादा पहुंचती है, कहीं कम पहुंचती है, तो इसके कारण वहाँ का climate भी अलग-अलग होता है। इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स थे, जैसे इक्वेटर से डिस्टेंस, सी लेवल से हाइट कितनी है, समुद्र से डिस्टेंस कितना है, विंड के डायरेक्शन कितना है, और किसी भी place में ह्यूमिडिटी कितनी है एयर में, और रेनफॉल कैसा होता है, वहाँ कितना, अ, अ, सेंटीमीटर पर एरिया के हिसाब से होता है। ठीक है, तो इस बातों पर भी, अ, जो है climate determine होता है। अब इन पांचों, अ, फ-, अ, फैक्टर्स को, यानी distance from the equator, height from the sea level, इनको हम एक एक करके अलग-अलग वीडियोस में समझेंगे और, अ, जो है एग्जामिन करेंगे। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।